हे हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी का। तो बच्चों आज के इस सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं gender pay gap पे जो रिपोर्ट आई है। अभी हाल ही में आपने देखा होगा कि रिपोर्ट आने के बाद में बहुत से डिस्कशन हो रहे हैं और आपके जी एस टू का भी ये पार्ट है, जी एस वन का Indian society, ठीक है, या फिर आप इसे जी एस टू में भी आप सोशल इशूज़ में भी रख सकते हैं। क्लियर है? तो एक हिसाब से अगर आप देखें तो एक इकोनॉमी का भी पार्ट हो जाता है ये एक हिसाब से। तो जीएस के बहुत सारे टॉपिक्स में ये कहीं ना कहीं ओवरलैप कर रहा है, इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके UPSC एग्जाम के लिए। तो आज हम इस सेशन में डिस्कस करेंगे कि आखिर रिपोर्ट क्या है, रिपोर्ट में फाइंडिंग्स क्या है और उसको हम किस प्रकार से देख सकते हैं अपने UPSC एग्जाम के लिए। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो रिपोर्ट में कुछ बातों पे हाईलाइट किया गया है, मैं सबसे पहले वो आपको बता दूं। रिपोर्ट कहती है कि there has been increase in labour force participation, मतलब अगर आप देखोगे तो हमारे यहाँ पे डिमांड फॉर वर्क जो है ये राइज कर रहा है। क्लियर है? ये लेबर फोर्स की बात कर रहा है, वर्क फोर्स की नहीं। Work force work force employ employed person की बात करते हैं, यहाँ पे अनएम्प्लॉयड एम्प्लॉयड दोनों हो जाएंगे, मतलब डिमांड फॉर वर्क हो रहा है, ठीक है, लोग जो वर्किंग है वो भी हैं, लेकिन लोग काम करना और भी चाह रहे हैं, ठीक है। इसकी वजह से क्या हो रहा है कि जो वेज ग्रोथ है, ठीक है, वो कहीं ना कहीं डिप्रेस देखने को मिल रही है। क्यों? क्योंकि भाई जो कंपनी होगी, ठीक है, उसे अगर मजदूर मिल रहे हैं, ठीक है, तो अब दूसरे मजदूर अगर सैलरी बढ़ाने की मांग करेंगे तो उनको हटाकर कम दाम पे मजदूर को रख लेंगे, क्योंकि अभी भी डिमांड फॉर वर्क ज़्यादा है। तो इस हिसाब से ये बताता है कि लोगों लोग काम करने के लिए बहुत सारे मौजूद हैं, मार्केट में डिमांड फॉर वर्क ज़्यादा है, और इसी वजह से जो वेज ग्रोथ है, मतलब लोगों के वेतन में और मजदूरी में जो वृद्धि है वो कम हो रही है। और साथ ही साथ इसका एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट gender pay gap पे भी पड़ रहा है, क्योंकि वो भी वाइडेंड हो रहा है। क्योंकि हम हमने हमेशा देखा है कि हमारे भारत में पुरुषों की सैलरी, पुरुषों का वेतन, मजदूरी महिलाओं की तुलना में अधिक होता है, ठीक है। तो नॉर्मली आप देखेंगे तो इस वजह से जब ये सिचुएशन आ गई तो इस सिचुएशन ने gender pay gap को भी बढ़ा दिया है। अगर हम कुछ और डेटास को देखें तो the average wage growth rate for regular salaried employee in urban areas, जो शहरी क्षेत्रों में जो रेगुलर सैलरी पे लोग जीते हैं, वेतन पाते हैं, वो कहीं ना कहीं ड्रॉप हुआ है। जी हाँ, 8.3% टू 4.9% 2022-23। साथ में जो लोअर पेइंग जॉब एक्सपीरियंस है, ठीक है, ये बहुत तेज़ी से डिक्लाइन हुई है वेज ग्रोथ में। तो हमें ये भी देखने को मिलता है कि जो लोअर पेइंग जॉब्स हैं, ठीक है, more significant decline in wage growth, वहाँ पे तो और डिक्लाइन हुआ है। मतलब जो हाई पेइंग जॉब्स हैं, हाई पोस्ट हैं, वहाँ पे तो रेट जो है वो बढ़ तो रहा है, लेकिन उस लेवल पे नहीं बढ़ रहा है जो बढ़ना चाहिए। लेकिन लोअर पेइंग जॉब में तो और भी कम है, उसकी तुलना में तो और भी कम है। और इसी हिसाब से बोला जाता है कि जो अर्निंग गैप है between male and female employee at managerial level has increase.
क्लियर है? तो बोला जाता है कि जो managerial, अगर आप, आप देखेंगे प्रबंधक के रूप में जो कंपनी में सीईओ या managerial लेवल पे लोग काम करते हैं, हायर जॉब, हाई पोस्ट की जॉब करते हैं, वहाँ पे मेल और फीमेल एम्प्लॉय की अर्निंग गैप भी देखने को मिली है कि उसमें वाइड हो रहा है। तो मतलब देखिए ये तीन चीज़ों की बात कर रहा है। ये पहले बात कर रहा है कि लोग काम करने के लिए बहुत ही डिमांड फॉर वर्क ज़्यादा है, इसलिए जो प्रेजेंट एम्प्लॉय है उनकी सैलरी की ग्रोथ नहीं हो रही है, ठीक है, ये पहली चीज़। दूसरी चीज़ ये क्या बता रहा है, दूसरी चीज़ ये बता रहा है कि जो हाई पोस्ट की जॉब है उसमें ग्रोथ जो है स्लो है, लेकिन लोअर जो क्लास की जॉब है या लोअर जो पेइंग जॉब्स हैं, लो पेइंग जॉब्स, उसमें तो और भी ज़्यादा डिक्लाइन हो रहा है ग्रोथ में, वेज ग्रोथ में ना के बराबर बढ़ रहा है। और इसकी वजह से साथ में अगर आप देखेंगे तो विमेन दोनों जगह पे चैलेंज फेस कर रही है। अगर हम बात करें तो लोग वर्क करने के लिए ज़्यादा तैयार है, तो महिलाओं की जो मजदूरी वो तो कम होगी, साथ में उनका लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन बढ़ रहा है, लेकिन जरूरी नहीं है कि एम्प्लॉयमेंट राइज होगा, ठीक है, उनके महिलाओं की संख्या में। और दूसरी बात यहाँ पे ये कर रहा है कि जो managerial लेवल पे जो मेल और फीमेल हैं उनमें मेल की तुलना में फीमेल की जो एक अर्निंग है, ठीक है, जो वेज ग्रोथ है वो कम होगी। और साथ में women suffered high job losses compare to men during economic downturn. और जब भी अर्थव्यवस्था में समस्याएं आती, इवन कोविड के टाइम में भी हमने देखा था, महिलाओं की जॉब ज्यादा जाती है एज कंपेयर टू मेन। तो हमें ये जो सिग्निफिकेंट एक देखने को मिल रहा है, इन्हीं पे आज की रिपोर्ट में हमारा डिस्कशन होगा। तो आइए देखते हैं कि इनमें जो रिपोर्ट है वो किन किन डिटेल्स पे बात करती है, फिर बाद में मैं अपने पॉइंट भी ऐड करूंगा जो आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट होंगे। ओके, तो जो पहला पॉइंट है वेज ग्रोथ डिक्लाइन। जो रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉय हैं, ठीक है, उनकी अगर urban एरियाज में उनकी अगर वेज रेट की बात करें तो 8.3% जो 2021-22 में था वो 4.9% हो गया 22-23 में, ठीक है। ये पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे जो है इसका डेटा है। तो अगर आप देखेंगे रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयड उनकी वेज ग्रोथ में, वेज ग्रोथ में कहीं ना कहीं क्या हुआ है, डिक्लाइन हुआ है। और साथ में अगर आप देखेंगे तो significantly more pronounced to lower paying jobs, like जो क्लर्क की जॉब करते हैं, सर्विस सेक्टर में जॉब करते हैं, सेल्स वर्कर्स हैं, ठीक है, इनकी जो वेज ग्रोथ है वो बहुत कम हुई है than the managerial and professional jobs. Clear है? अगर हम डेटास की बात करें तो urban managerial जॉब्स में जो वेज ग्रोथ रेट है 19.6% है, क्लर्क्स में 5.4%। अब आप देख सकते हैं कि कितना इनकी इंक्रीमेंट में, इनकी इंक्रीज में कितना गैप है। अगर एक क्लर्क की वेज में 5.4% का ही ग्रोथ पाया जा रहा है तो वही मैनेजर की जो, जो ग्रोथ है, ठीक है, उनकी जो पोस्ट, उनकी जो सैलरी की ग्रोथ है वेज की, वो 19.6% है। A huge difference. साथ में जो सर्विस और सेल्स वर्कर ये तो बस 1.4% पे है।
मान लो कि कंपनी की दया पे छोड़ दिए गए हो। क्यों? क्योंकि अगर तुम काम नहीं करोगे तो बहुत से लोग काम कर रहे हैं, डिमांड फॉर वर्क जो है, लेबर फोर्स जो है वो बहुत तेजी से बढ़ रहा है। यही डाइवर्जेंस जो है वो के शेप्ड रिकवरी की बात कर रहा है। समझ रहे हैं आप? K shaped recovery, K shaped recovery जिनको नहीं मालूम बच्चों को मैं बता दूँ, के शेप्ड का मतलब कुछ सेक्टर में ग्रोथ बहुत अच्छी हो रही है, कुछ सेक्टर में ग्रोथ उस लेवल पे नहीं जा रही है। किन सेक्टर में ग्रोथ अच्छी हो रही है, मतलब जो एक ही सेक्टर में, सॉरी सेक्टर की बात छोड़ें, एक ही सेक्टर में जो एम्प्लॉयमेंट है, अगर आप देखेंगे इंडिया की इकोनॉमिक सेक्टर में, तो जो हाई पेइंग जॉब्स हैं, ठीक है, उनमें ग्रोथ देखने को मिल रही है, लेकिन जो लो पेइंग जॉब्स हैं, ठीक है, इनमें ग्रोथ कम देखने को मिल रही है। तो इस हिसाब से अगर आप देखेंगे तो इंडिया में के शेप्ड रिकवरी हो देखने को मिलेगी, मतलब इनइक्वालिटी जो होगी वो बहुत तेजी से राइज होगी। ठीक है, तो ये भी एक मेजर कंसर्न हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। साथ में अगर हम बात करेंगे Gender Pay Gap की, ठीक है, तो Gender Pay Gap पे कुछ डेटा है, जैसे अगर आप देखेंगे तो the earning gap between male and female employee at managerial and professional and technical level, अगर मैं तीन लेवल की बात करूँ, managerial, professional और technical लेवल की, तो urban एरियाज में that is going to be widened, ये बहुत ज्यादा बढ़ रहा है। जो 1.27 टाइम्स जो 2020 और 23 में था, ठीक है, मतलब है, जो कि 1.19 टाइम्स था केवल 2021-22 में। तो जो 2021-22 में इनके बीच में जो एक गैप था वो 1.19 टाइम्स था, वो अब बढ़कर 1.27 टाइम्स हो गया है। क्लियर है? साथ में अगर आप देखेंगे तो जेंडर पे डिस्पैरिटी जो है, क्लियर है, इसमें एक ट्रेडिशनल जेंडर रोल परसेप्शन देखने को मिलता है। मतलब अगर आप देखेंगे तो आप अगर कंपनी के ओनर हैं तो आप जनरल माइंड में हमारे भी एक पूर्वाग्रह है, प्रेजुडाइस है, जो हमें सोचने पे मजबूर करता है कि अगर मैं फीमेल वर्कर को जॉब पे रखूँगा तो आगे चल के उनको छुट्टी लेनी पड़ेगी, खासकर वो जो कि वैवाहिक हैं, ठीक है, जो जिनकी मैरिज हो चुकी है, क्योंकि मैटरनिटी लीव और दूसरी लीव लेनी पड़ेगी, वर्किंग आवर उनका थोड़ा कम करना पड़ेगा, ठीक है। इन वजह से क्या होगा कि कंपनी के प्रोडक्ट जो प्रोडक्शन होगा उसमें कहीं ना कहीं चैलेंजेस देखने को मिलेंगे। कहने का मतलब जो आउटपुट जो, जो होना चाहिए वो कम देखने को मिलेगा। इसीलिए लोग क्या करते हैं कि मेल पर्सन को ज्यादा जॉब पे रखना प्रीफर करते हैं देन द फीमेल. क्लियर है? हाँ, लेकिन साथ में अगर आप देखेंगे increasing the female labour force participation जो है 23.8% है, 25.4% urban एरियाज में बढ़ रहा है। लेकिन साथ में ये क्या करेगा, चैलेंज क्रिएट करेगा अनएम्प्लॉयमेंट का। क्यों? क्योंकि लोग प्रेफर करेंगे मेल पर्सन को ज्यादा देन द फीमेल. ठीक है जी हाँ। इसी में अगर आप देखेंगे मदन सबनवीस जो चीफ इकोनॉमिस्ट है बैंक ऑफ बड़ौदा के, इनकी एक रिपोर्ट ये अपनी इसी रिपोर्ट में हाईलाइट करते हैं कि prevailing Bias where companies are more likely to reward men who are expected to work for longer duration than the female. क्योंकि नॉर्मल क्या होता है कि जो मैरिड नहीं भी है गर्ल, वो अगर जॉब कर रही है तो भरोसा नहीं होता मैरिज होगी फिर कहाँ पे जाएगा और शादी, तो उसको लेकर एक लॉन्ग टर्म विजन जो है कहीं ना कहीं ऊपर जो हाई पोस्ट पे बैठे लोग हैं प्रबंधन पे वो नहीं डिसाइड कर पाते। तो एक प्रॉब्लम तो हमें यहाँ पे देखने को मिल रहा है। तो आप ये रिपोर्ट जो है ऐसे आप देख सकते हैं, इनको जो मैं आपको बता रहा हूँ उसी का एक चार्ट दिया हुआ है, क्लियर है, तो आप इसको भी देख सकते हैं और मेरे टेलीग्राम से आप क्लियर है इस पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, दीपक वन UPSC. लास्ट में आपको एक एमसीक्यू भी दूंगा, उसका आंसर मेरे टेलीग्राम पे मिलेगा, ठीक है। Wage growth disparity by gender, अब अगर wage growth disparity by gender देखने को मिले तो 2022-23 में wage for male managers that is increase 20% whereas female managers 9%। अगर जो पुरुष प्रबंधक है वह 20% का इंक्रीज हुआ है वेज ग्रोथ में, वही फीमेल मैनेजर में जो वेज ग्रोथ है वो 9% हुआ है। दूसरी बात आती है इसमें फिफ्थ पॉइंट पॉजिटिव शिफ्ट, लेकिन वहीं पे अगर आप देखोगे तो बैंकिंग, फाइनेंशियल सर्विस और इंश्योरेंस जिसे हम B F I, B F S I कहते हैं, इनमें परपेचुअली एक शिफ्ट जो हुआ है वो कहीं ना कहीं पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। इन्होंने अचीव किया है पे पैरिटी को। यहां पे मेल और फीमेल जो है वो इक्वल है वेज ग्रोथ में, ठीक है। तो कुछ सेक्टर्स ने पे पैरिटी की बात की है, लेकिन कुछ सेक्टर्स, क्योंकि ये वो सेक्टर है जहां पे जॉब सिक्योरिटी है, ठीक है, हाँ, और जहां पे महिलाओं की भागीदारी बहुत ज्यादा होती है, इसलिए यहाँ पे महिलाओं की सैलरी भी पुरुषों की तुलना में क्या की गई है, बराबर रखी गई है। इम्पैक्ट ऑन इकोनॉमिक रिकवरी, बोला जाता है कि this finding reflect the complexity surrounding equitable economic recovery and gender equality in the post covid labour market. और ये जितने भी पॉइंट हमने पांच पॉइंट देखे हैं, छठे पॉइंट में यही बता रहा है कि ये हमें बता रहा है कि हम पोस्ट कोविड के बाद में जो हमारी इकोनॉमिक जो रिकवरी हो रही है उनकी कॉम्प्लेक्सिटी को बता रहा है कि किस प्रकार से इंडियन की इकोनॉमिक ग्रोथ तो कर रही है, लेकिन एक के शेप्ड रिकवरी है वेज ग्रोथ मॉडल में। हाई पेइंग जॉब्स में अच्छा है, लोअर पेइंग जॉब्स में कम है, मेल में मेल में अच्छा है, फीमेल में कम है, और जो इनके बीच में गैप क्रिएट कर रहा है। इवन अगर आप देखेंगे तो रिपोर्ट में दो फाइंडिंग्स मिल जाएंगी, एक तो वेज ग्रोथ, ठीक है, ये वाइड हो रहा है, क्लियर, इनइक्वल है मतलब इट मींस, और सेकंड आप, आप देखेंगे तो मेल और फीमेल जो है, ठीक है, हाँ, इनकी वेज ग्रोथ हुआ या फिर क्लियर है एम्प्लॉयमेंट, इन दोनों में आपको देखने को मिलेगा कि बहुत बड़ा गैप है, जो कहने का इन दोनों जगहों पे के शेप्ड रिकवरी क्या करती है, ठीक है, मतलब के शेप्ड जो इकोनॉमी है उसका संकेत देती है। कुछ और भी पॉइंट पे बात करते हैं तो कुछ और पॉइंट क्या कहते हैं कि higher unemployment among the women, अगर महिलाओं में देखेंगे तो हायर अनएम्प्लॉयमेंट है, higher decline in the employment of women compare to men, ठीक है, पुरुषों की तुलना में महिलाओं की संख्या में बहुत तेजी से बेरोजगारी बढ़ रही, जो कि मैंने अभी आप पॉइंट पॉइंट बताया था, ठीक है, ये कहीं ना कहीं हमें बताता है कि इकोनॉमिक डाउनटर्न या कोविड के बाद में तो ज्यादा देखने को मिला है।
क्लियर? इवन बोला जाता है कि कोविड के टाइम में अगर आप देखेंगे तो महिलाओं ने बहुत ज्यादा जॉब खोई थी। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है women tend to experience more job losses when economy under perform. तो एक आपको पॉइंट तो ये मिल गया कि जब भी इकोनॉमी अंडर परफॉर्म होती है, ठीक है, तो जो विमेन की जॉब है उस पर खतरा ज्यादा होता है देन द मैन। क्लियर है? तो फीमेल जो है, विमेन जो है वो कहीं ना कहीं ज्यादा फेस करती हैं। साथ में अगर आप देखेंगे corporate response to economic condition, ठीक है, तो अभी आपने देखा होगा कि अभी सभी कॉर्पोरेट में कॉस्ट कटिंग का एक कल्चर चल रहा है, ठीक है, हाँ, और कॉस्ट कटिंग में अगर आप देखेंगे तो companies anticipated sustained recovery post economic downturn. Covid के टाइम, कोविड के बाद में सभी कंपनियाँ अपने आप को स्टेबल करनी चाहती हैं, उसके लिए कॉस्ट कटिंग करती है। कॉस्ट कटिंग में अगर आप देखेंगे तो महिलाओं की जॉब ज्यादा जा रही है, ठीक है। अभी एक बहुत अच्छा टर्म चल रहा है हमारी इकोनॉमी में और हमारी इकोनॉमिक सेक्टर इंडियन इंडिया के कॉर्पोरेट सेक्टर में, मर्जर्स एंड एक्विजिशन। हर एक कंपनी या तो बड़ी कंपनी या छोटी कंपनियों को मर्ज कर रही है, एक्विजिशन कर रही है, या तो दो कंपनियाँ आपस में मर्ज हो रही हैं। अब ये तभी होंगी जब उनकी इकोनॉमिक जो हेल्थ होगी वो अच्छी होगी, और इसके लिए सेट फ्लैप, सेट फ्लैप मतलब कम वेतन दे रहे हैं, लो सैलरी दे रहे हैं, लो वेज दे रहे हैं, ठीक है, ये कॉस्ट कटिंग कर रहे हैं। इसकी वजह से अनएम्प्लॉयमेंट तो बढ़ ही रहा है, ठीक है, लेकिन वहीं पे जो पे गैप है वो भी बढ़ रहा है, और अमंग द मेल और फीमेल तो हो ही रहा है। क्लियर है? तो ये भी हमें देखने को मिलता है। इंप्लीकेशंस क्या होंगे? This, this reflect the broader challenge in achieving the gender equality in the labour market. अब ये सारी रिपोर्ट ये कहती है कि अगर आप लेबर मार्केट में जाएँगे तो जेंडर इक्वलिटी को पा पाना अभी तो और मुश्किल हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पे बहुत सारे रीजंस देखे, जैसा कि आपने रिपोर्ट में देखा है। समराइज करो तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट बढ़ रहा है, लेकिन अनएम्प्लॉयमेंट भी बढ़ेगा फीमेल में, ठीक है। जो पे गैप है वो भी क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। क्लियर है? High paying jobs, low paying jobs, बहुत सारी सिचुएशन क्या रिफ्लेक्ट करती हैं कि लेबर मार्केट में जेंडर इक्वलिटी को अचीव करना तो अभी बहुत दूर की बात हो रही है। Moreover the economic uncertainties and corporate strategy to mitigate the financial risk, ठीक है, इसके साथ में जो कॉर्पोरेट सेक्टर है जो अपने फाइनेंशियल रिस्क को कम करने के लिए एम्प्लॉय को निकालती है, ठीक है, खासकर जो फीमेल वर्कर्स है उनके ऊपर निगेटिव इंपैक्ट पड़ रहा है। क्लियर है? और साथ ही साथ मैं आपको बताऊँ तो ये तो कुछ पॉइंट हुए, साथ में मैं कुछ और फाइंडिंग आपके लिए लेकर आया हूँ, जैसे सेल्फ, ठीक है, हाँ, सेल्फ एम्प्लॉयड। अब ये तो बात हो गई कि जिनकी एम्प्लॉयमेंट है, but when we talk about self employed, तो बच्चों सेल्फ एम्प्लॉयड जॉब्स में अगर आप देखेंगे तो male person earning more than female person 24%, yes, जो मेल है फीमेल की तुलना में 24% हाई अर्न कर रहा है, अर्निंग जो है सेल्फ एम्प्लॉयड सेक्टर में। साथ में जो मैन है, एक अगर सिंगल मैन देखें तो फीमेल की तुलना में 2.8% ज्यादा अर्न कर रहा है। उसकी सैलरी जो होगी, मान लो इसकी सैलरी अगर, ठीक है, अ, ढ-, अ, दो रुपये अस्सी पैसे है, तो इसकी सैलरी उसकी कंपैरिजन में एक रुपये होगी, ठीक है। तो ये आपको एक गैप देखने को मिलेगा। I hope you are getting my point कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। अब यहां पे बात आती है कि सर ये बात तो ठीक है, लेकिन इसके पीछे रीजंस क्या हो सकते हैं। बच्चों अगर मैं रीजन पे फोकस करूं तो कुछ खास चीज देखने को मिलेगी, जैसे विमेन जो हैं, ठीक है, they concentrated, concentrated most of the women, ठीक है, in the low paying jobs. अगर मैं गलत नहीं कह रहा हूं तो आप खुद बताएंगे। ये लो पेइंग जॉब्स में इनका कंसंट्रेशन बहुत ज्यादा है, जैसे केयर गिविंग, एजुकेशन, ठीक है, इन, इन सब में। साथ में डिस्पैरिटीज, ठीक है, इन स्किल डेवलपमेंट। वहीं पे अगर आप देखेंगे तो स्किल डेवलपमेंट में भी कहीं ना कहीं मेल और फीमेल में डिस्पैरिटी आपको इंडिया में तो देखने को मिलेगी। क्लियर है? तो ये सभी चैलेंजेस जो है कहीं ना कहीं हमारे लिए सोचने वाले हैं, लेकिन क्या गवर्नमेंट कोई स्टैंड ले रहा है इसके लिए? गवर्नमेंट कुछ कर रहा है? तो गवर्नमेंट कर रहा है, क्योंकि हमारे यहाँ पे आप अगर देखेंगे तो मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट, बेनिफिट एक्ट 1961, हमारे यहाँ वेज कोड है, क्लियर है, हमारे यहाँ मिनिमम वेजेस एक्ट है, क्लियर है, इपिक है, आपने शायद नाम भी सुना हो इपिक का, ठीक है, इक्विटेबल इंटरनेशनल, अ, जो, अ, क्या कहते हैं, अ, इक्वल पे, ठीक है, इंटरनेशनल कोलिशन, तो इपिक आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो, that become more important. Clear है? तो इन सभी पॉइंट को आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हो जो गवर्नमेंट के द्वारा ये कदम उठाए गए। और साथ में एक बहुत अच्छी चीज हमें समझ में आती है जो हमारे यहाँ पे गवर्नमेंट ऑलरेडी बहुत अच्छे से लेके चल रही है, मनरेगा, सुना होगा आपने। मनरेगा में तो पहले ही मेल और फीमेल जो हैं दोनों की इनकम में एक बराबरी रहती है, तो गवर्नमेंट का मनरेगा का कदम जो है ये भी आप लिख सकते हैं। तो these are the some findings in the report जो मैंने आपको शेयर किए हैं। क्लियर है? इन पे फोकस करेंगे। अगर आप चाहते हैं कि इन चीज़ों को मैं डिटेल में डिस्कस करूँ, गवर्नमेंट का रोल ये सब, तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। ये क्वेश्चन आज आपके लिए, according to the data from the periodic labour force survey for the year 2022-23, which of the following statement is true regarding the gender pay gap and employment trend. ये चार ऑप्शन है, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि इनमें से कौन सा आंसर करेक्ट होगा। उसके बाद मैं आपको बता दूं, रिपीटर्स बैच हमारा आ रहा है प्रीलिम्स 2024 के लिए, स्टार्ट 31 अक्टूबर, एक तो स्टार्ट हो चुका था, दूसरा अभी 50% ऑफ मिल रहा है, ह्यूज ऑफर।
यस, और ये ऑफर जो है 28 अक्टूबर तक वैलिड है। आपको 50% इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ना, सभी बैचेस और कोर्स को आप एक्सेस कर पाओगे। करीब चौबीस हज़ार एमसीक्यू, प्रीलिम्स, मेंस और इवेल्युएशन के साथ में प्रीलिम्स क्रैश कोर्स, ये सारे बेनिफिट आपको मिल रहे हैं। साथ में आप हिंदी बैच भी ज्वाइन करना चाहते हैं तो लक्ष्य बैच ज्वाइन कर सकते हो जो हिंदी में है, ठीक है। ये भी थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। क्लियर है? In which we are going to provide you best and best, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको एथिक्स भी पढ़ाने वाला हूँ। क्लियर, डेडिकेटेड बैच होगा हिंदी के लिए, ठीक है। तो साथ में आप देखेंगे थर्टी फर्स्ट अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। आप कोड यूज कर सकते हैं दीपक वन इफ यू आर, ठीक है, you wanted to prepare under my guidance, ठीक है। तो आप डिस्काउंट भी मिलेगा, दीपक वन फिफ्टी परसेंट ऑफ चल रहा है। बच्चों जल्दी करें, इससे पहले ये ऑफर निकल जाए। साथ में हिंदी मीडियम बच्चों के लिए भी सेम है, ठीक है। दीपक वन कोड यूज करके आप हिंदी मीडियम के भी कोर्स लक्ष्य बैच को ज्वाइन कर सकते हैं, in which I am going to explain, ठीक है, the topics of ethics in a very lucid way. बहुत आसान भाषा में मैं आपको सिखाने वाला हूँ। फाउंडेशन बैच यहाँ पे अवेलेबल है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं फाउंडेशन बैच भी I S twenty twenty five के लिए स्टार्ट हो रहा है, तो आप वो भी ले सकते हैं, ठीक है। ये दो, ये प-, बीस अक्टूबर से लाइव हो चुका है, ठीक है। तो अगर आपको कहीं प-, पेमेंट में इशू आ रहा है, कुछ ऐसा कंसर्न होगा, तो आप इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं। आपको ई एम आई में आपकी जो फी होगी वो कन्वर्ट हो जाएगी और बहुत अच्छे से आप इसका बेनिफिट ले सकते हैं। तो I hope you are getting my point, ठीक है। आई होप यहाँ तक समझ में भी आया है, ठीक है। एक ए सी ई है, अल्टीमेट स्कॉलरशिप टेस्ट स्टार्ट हो रहा है, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें करीब 100 करोड़ रुपए की स्कॉलरशिप है, जिसमें top 3 rankers win a special reward worth of 3.5 lakh, get 100% of your tuition fee refunded. Clear है? नवंबर फिफ्थ टू 2023, ठीक है। और अगर आप देखेंगे तो कुछ ही दिन रजिस्टर करें और आप 5 नवंबर को इसमें बहुत पार्टिसिपेट जरूर करेंगे। ये अल्टीमेट स्कॉलरशिप टेस्ट है फ्रॉम Unacademy, ठीक है। आई होप आप सभी जरूर ज्वाइन करेंगे। Thank you so much for watching this session. Bye bye, take care, have a great day.